नमस्वार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों मैं जानता हूँ कि आप पेशे के लिए तड़प रहे हो आपकी जुनकाल में पेशों की जरुद बढ़ गई है आपकी जुनकाल में मुझ्जिबत बढ़ी आई है और पेशे कम पड़ गए है जिया दोस्वों तो दोस्वों आप शबी को बता दे कि आज की इस वीडियो को बिल्कुल ही मिश्णा करें और शुरूश लेकर अंत तक बिल्कुल ही ध्यान्श देखिएगा दोस्वों आपको बता दे कि पेशा शमाल नहीं पाओगी यूँ कहें पेशों में आप डूब जाएगी दोस्वों इतना पेशा आएगा कि पूरा जिवन इधर का उधर हो जाएगा खाई शिलेकर उचाही का शफर आपका बन जाएगा जया दोस्व में यह शमाल इन आप इस बात को सुचेंगी कि पेशों की दिकत आखिर किशको नहीं है जा दोसों पेशों के दिकत सब को है लेकिं दोस्थों सब में और आप में बहुत यदा फरक है और यह फरक को आप तभी शुज़ पाएंगे जब आप इस वीडियो को अंते तक देखेंगे जा दोसों कि दोसुं इस वीडियो में हम आपकी जुनकाल की श्रलशे बड़े मूलमंत्र correct देने वाले हैं जो कि दोसों आपकी काल में होना बहुत जया-चिक है जै दोसो में अक्षर आपकी जुनकाल में एशा हुआ है इसा वांत नहीं कि पैष्ण आपके पाश नहीं आया था दोस्वों आपके पास पेशे तो बहुत आते हैं लेकिन दोस्वों एक इधर से आते हैं तो फिर उधर चले आते हैं एक शमश्या अगर यहां पर शांत होता है तो दूसरी शमश्या आपके शामने खड़े हो चाते हैं जिनकी कारणा आपके पेशे का जो हुआ है वह होता ही रहता है दोस्तों हमारा आप शुमिशे विनमर निवदन रहेगा कि दोस्तों आज की इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंतर तक देखिएगा तब दोस्तों आपको इस बात का पता चलेगा कि आखरी है वीडियो आपकी जुनकाली लिए कितना अवश्यक है उसे पहले द बता दें कि पिछले शुमे में आपने सब चीजों को देखा है दोस्तों पिछले शुमे में आपने सुख भी देखा है जापर आपको अच्छी आनंद की अनुभुती भी है और पिछले शुमे आपने दुख भी देखा है लेकिन दोस्तों आप शुब बता दें कि पिछल आपके पास जरूर आएंगे जिन पेशों के लिए अभी इस वक्त तडप रहे हैं एक शमय वह पेशों आपके भी पास जरूर आएगा जिए दोस्तों इसी चीजें आपके मन में चलती हैं और आपकी दिन के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत भी करते हैं दिर रात एक करके अपने मुश्कुराट बना करते हैं जिया दोस्तों और यह आपके लिए शब से बड़ी खुबी होती है जो कि आपके भागी को भी चमकाता है और आपके जो दुश्मन हैं उन्हें भी जलाता है क्योंकि दोस्तों आप जो होते हैं अपने दुखों को किशी की सामने व्यक रुत्वे का जो है कायल हो जाती है और आप शे करीबी लोग बहुत जादा जलते हैं जो आपके करीब के लोग होते हुआ तो जानने अंजाने में आप शेक बार दिख जायत दोस्तों आपके चाल चलंग को देखते ही उनको चीड़ाने लगता है जोनकाल में कुछ करने की आपके अंदर अन् liaison होती है आपके मन में कुछ ऐसे भी जज़बा होता है कि आप जो भी मन पशंद कारे है जो अपने मन फाषनद के लिए एक अलगी लेवल पर जाना चाहते हैं अपने हर छेत्रों में आप शबसे कुछ अलग करना चाहते ही आपकी ख्वाहिश दूसरों से अलग होती है उसे प्राप्त करने के लिए आप जीतोड मेहनत भी करते हैं लेकिन दोस्तों हम आप शीकों बता दें कि कभी कभार आपके जुनकाल में इसी गटना याती है शी पच्तिती खड़ा हो जाता है कि दोस्तों समय की मार और जो भी आपके जुनकाल में जिम्यदारी है जो भी आपके जुनकाल में आपका जो करतब है उन्हें मद्दे नज़र रखते हुए दोस्तों आप अमपने अर्मानों का गला दवा लेते हैं यूँ कहें अपने ख्वाहिश को आप छोड़ देते ही और दोस्तों शमने वाले के ख्वाहिश पर आप ध्यान देते हैं जो भी आपके जुनकाल के घर परिवार के शटश है उनके महत्पन जिम्यदारियों को लेकर आप पीछे हड़ जाते हैं नहीं हमें यहां कारे छोड़ दिने चाहिए और इसे श्रमय में श्रमय की भी आपको मार पड़ता है आप देखते हैं कि जब आपके बूरी पस्तिती चरुर्य होती है तो दोस्तों आपको नुक्षांदा ही हो जाता है लेकिं दोस्तों आप शबी को बता दी कि आप यह ब कुみ तो लगous दाना चाहते हैं और आपके उनकाल में पेशों को हशो करने में कोई भी कासर को यह ऐसा समय तो Lisa इस दोड़ दॉर्च दॉर्ण आपके पडिना हृट चलता था लेकिन दोस्तों यही ऐसा समय आगया है कि पेशों की जो अर्थिक दंग्या वो बढ़ गई है महंगाई के शाथ सदाक की जुनकाल में भी कष्टकारी इस्तियां उत्पन हो रही है वो भी पेशों को लेकर आपका पर्याश शफल नहीं हो पा रहा है वह पेशों को लेकर कि दोस्तों आज के इस युग में हर जगह पेशों का नाम लगा हुआ है जहां भी जाएंगे तो पेशों की सबसे पहली मांग होती है आप कोई भी हैं इतने बी बड़े इंशान क्यों नहों सबसे पहले पेशे से ही लोग बात करते हैं फिर आक्षे बात करते हैं इसको ब्रहां दोस्तों आप शुब बता हैं कभी कि आप अपने पुरुष में को याद करके बहुत ज़्यदा अभी भी दुखी होते ही कभी दोस्तों आपको अकले में बेट जाए और उनके बारे में शुजने लगी तो दोस्तों आपके आँखों में आशु भी आ जाते हैं हम आप शुब को बता दें कि आपकी दोस्तों मनजिल है वहाँ आपको अवाशी मिलेगा और दोस्तों वाश में दूर नहीं है वाश में बहुत ज़्यदा आने वाले हैं आप शुकू बता दें कि इस महिने के बाद आपके जुनकाल में करहों की चाल बदर रही है शनी शुक्र और गुरु की जो इस्तिति दोस्तों वे आपके शाथ कभी अन्याय नहीं होने देंगे इस बात पर आप विश्वास रखिए आप शिभी को बता दें कि भले ही लोग भगवान शुन्देव के नाम शुनते ही डर जाते हैं लेकिन दोस्तों जिनके भी मन में कोई छल नहीं होता निस्चल भाव दोस्तों के राजा भी कहलाते हैं न्याय के धिश कहलाते हैं और शबी जातकों के उपर यहां न्याय का तीर शोड़ते हैं जिया दोस्तों और आप शबी की जुनकाल में भी अब आपको न्याय मिलने वाले हैं पिछले शमय की जो भी मेहनत है उनका प्रिणाम अब आपको बहुत जल्द प्राप्त होने वाले हैं जो आपको बदाएते कि गर्णों की चाल में परिवर्तन आपके होने वाले हैं आपके कुंडली में भी बहुत यह अच्छा बदला होगा और दोस्व यह भागे अब आपका बदल जाएगा जो शमश्याओं का आप शामना कर रहे हैं पेशों को लेकर तो दोस्व भागे बाते हो अब आपके जुनकाल में केरियर की चτιतर में जो भी आपकी रुकाउट ने बढ़ रहे हिती जिन में आपको नुक्षान उठाना पड़ लहा लाब के मुकें फिर शे आपके वहश्य में खुलेंगे जिन में आपको नुक्षान हुए थे जिया दोस्तों आपको बताते कि घर परिवाल का महौल भी जो पिछले शमे बहुती बुरा चरह था दोस्तों अब धेरे धेरे शमाप्त होने वाले हैं आप शुकू बता दें कि अपके शा quests लोगों से बहुति बहुत नहीं किया लगें दोसों आपको पताएं पहले की घरणेदेव हैं ऑन्नियाई को कभी शहन करती जो नहीं करते हें उन्हें अन्हें श्रजा भीवा देतेаемर्येजों आ दूक्ता आपके दुश्मनों को भी अब श्रजा मिलने वाली ह उनकी जुनकाल में भगवान शुन्धदेप का कहर तुटने वाला है, ज्यदोसों और आपकी रास्ते में, जो भी लोग कांटे套े बनते थे या शुमेर दूर होने वाले ही, और जुनकाल आपका भूट थी शुख्च और शूंहरा बनने वाला है, ज्यदोसों रिशी में, अब आपको कोई भी गलती बिल्कुल भी नहीं करना है, अब आपको हर शमय में, हर पस्तिती में अपने कदम को फूक फूक को रखना है, जे दोसों, क्योंकि बगवान शंडिप आपकी जुनकाल में अब महरबान हो चुके हैं, आपकी जुनकाल की शारी शमश्याओं का यू मिलेगा, जे दोस्तों, पेशों को लेकर शमयश्याओं तो खत्म होगी, शादी पारविल जो भी आपकी नौक जोंक चल रही थी, दोस्तों, उनमें भी यश्मे सुधार होगा, शादी आपको बदा दे कि बच्चों को लेकर आपको बहुती शुबसमचार मिल सकते हैं, ब दोस्तों, अब वक्त आ गया है, कि फिर शे उन लोगों से आपकी मुलकात होने वाली है, लेकिन दोस्तों, माप शिवी को बिता दी कि दो बारा, जिन लोगों ने आपको धोका दिया है, दोस्तों, दो बारा उन पर भूल कर भी बिश्वास मत करना, हम आपको एक बात और याद दिला दें, कि यह बात भगवान श्रीकिष्ण ने कहीं थी अपने गीता भे, कि हमेशा अपने दुश्मन को जो ही आपकी बिरोधी है, वह गलती करता है, वह आपको धोका देता है, तो उने माप करके, एक बार अच्छे इंसान बन जाओ श्माज की निजरों में, ल कोई जरुत नहीं है, कि दोस्तों, जो शांप होते हैं, वह कभी भी अमरित नहीं उगलते, हमेशा वो बिश को ही देते हैं, और बिश के आसपास होने शे भी आपको उनका जहर लग शकता है, तो दोस्तों, हमारा आप शवी शे यही विनमर निवेदर रहेगा, कि शांप वाले लोकों शे हमेशा ही दूरी बना कर रखें, इसके साले दोस्तों, आप शे को जुनकाल में एक और बात बता दें, कि अब शे अपने जुनकाल में आप एक चीज का और ध्यान रखें, कि पेशों को लेकर जो भी फिचुल कर्ची आप किये थे, दोस्तों, आप उनको बिल्कुल भी नहीं दोहराना है, जहां पर आपको पेशों की जरुत लगे, वाश में सोच समझ कर उन्हें इन्वेश्ट करें, कि दोस्तों पेशाद धन की देवी मालक्षमी होती है, मालक्षमी कहती है, कि जिस परकार तुम खुद की इज़त करते हो, जिस परकार तुम जुनकाल में अपने अशकताओं को इज़त करते हो, उशी परकार तुम मुझे भी इज़त करो, मैं कभी भी तुम्हें निराश नहीं होने दूगी, मैं कभी भी तुम्हें शवी के शामने लजज़त नहीं होने दूगा, जया दोसों। जिवन में में बिलकुल ही फारक है उनका रवय उनका चाल चलन और आपके चाल चलन में आश्मान का फ़रक है तो कभी भी उनको बता है आप जिस चीज़ों को अपने जिसाफ करना भी बहुत ही जाए अप हम आप शिवान बता दें कि पिछले हमें आपने लोगों का षाहत श्arat अजाया किया दोस्तों श्रमें आपको उन से तुन कर ज में इस यह आद करके पर्षदाना होता है दोस्तों इस बात करें कि मिजलेश में जो भी कार्य आपने किया है इनने अभी याद करते हैं तो आपको प्रस्तावा होता है तो दोस्तों यह जो बात है इन्हें आप ध्यान में रखें और आने वाली भुष में इसका शदीप्यों करें कि कभी भी शमय की भी बरवादी नहीं करनी है दोस्तों कि भी इसी उम्र में भी बड़े शवहलदाओं का अश्वकर लेकता है लेकिन उनकी आरती शती अच्छी नहीं होती उनका उप्राप न होता जो उन्हें मिलना चाहिए तो दोसूं अभी जो शबीजे से ही जुड़ी होती है जिए दोसों इन शबी बातों का गर आप ध्यान रखेंगे तो दोस्वों हम दावे के साथ करशागती हैं आपकी जुनकाल में कभी भी कोई पेशों की कमी नहीं होगी जीय दोसों हर चीर आपके जुनकाल में आपके लिए बहुत यदाव शक है जो भी आपके धनलाग भाव में जो भी घ्रह दोस्त खराब है दोसों या मंत्रा जाप करने तो भाग के आपके आपके दोसोंगे लायग से दियान से सुने दोसों आप आप शुद बता दे कि गरहुव्डियू बरकारón की बिमार्य में बिषये वुतन ना होती है ज्यतोस अगर आपके ब्रहस्पती खराब हो जाए तो पेट की गैश और फिपड़ी की शिमस्या हो जाती है शूर अगर खराब हो जाए तो मूशे बार-बार थूक एकठा होने लगता है जाग निकलना ध्रकन का अनिंत्रित होना शाडरी कमजोर और रखрशाप में दिकत होना या शूर के कारण होता है शाति गराब की जुनकाल में आपका चंदर खराब हो गया है तो दिल और आँग की कमजोरी होती है अगर शुकर खराब है तो तुवाचा दाद खुजली का रोग होता है मंगल अगर खराब हो जाए तो रक्त और पेट शजमंदी बिमारी नाशूर जीगर फोड़ा होना बुद अगर खराब हो जाए तो दोसों सेचक नारियों की कमजोरी जीब और दांत का रोग शनिगर खराब हो जाए तो नैत्र रोग और खांशी की बिमारी राहू घर खराब हो जाए तो बुखार दिमागी कोई खराबी हो जाना अचानक से चोट दूर गटना आदी ये शब राहू के ही चाल होते हैं शाति केतु गर भी गड़ जाए, तो रीड, जोडों का दर्द, गुपतां के शमल कोई भी रोग, ये शुब केतु के कारण होता है, तो दोस्तों इंशे बचने के लिए आपको क्या करना चाहिए, दोस्तों और आपको लगे कि आपका शूरी खराब चर रहा है, तो जूटे हाँज से कभी भी शीर को नाच हुए, इस बात का दिन रखें, और आपको लगे कि आपका चंदर खराब है, तो दोस्तों पाने को वेर्थ में बिल्कुल भी बरवाद ना करें कि इंसे चंदर खराब होता है, अगर मंगल खराब हो तो दोस्तों कभी भी आप क्रोध ना कर पत्नी या प्रिस्त्री का शमान करने शुक्र खराब होता है और चुगली करने राहु खराब होता है किसी भिखार या फिर भिचुत का मजा कुणाने शेक केतु खराब हो जाता है आपकी जुनकाल में अगर यह समय से चल रही है गरहा दोस्त चल रहे हैं तो दोस्तों इन बातों का ध्यार के भागी का आपको पूरा पूरा शपोर्ट मिलेगा शिब आपको इन कुछ चीओं को तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर किजएगा और कमेंट बाक्ष में सच्चे मन से जय शन्रदेव जरूर लिखेगा और दोस्तों वारे शिदिक जनकारी के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें धन्यवाद आपका दिन शुब रहे